बिल्कुल, देखिए राजनीति उस पर लगातार हो रही है, चाहे आम आदमी पार्टी की बात करें, बीजेपी की बात करें, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अगर arvind kejriwal के खिलाफ सबूत हैं, पूरे मामले के खिलाफ अगर सबूत हैं तो उनको सामने रखा जाना चाहिए। और लगातार जिस तरह तारीख पे तारीख मिल रही है, जाहिर बात है कि दिल्ली की जनता कहने के त्रस्त है कि उनके चुने हुए मुख्यमंत्री अगर जेल के अंदर बंद होंगे।
है कि आने वाला विधानसभा चुनाव है जो है वो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के लिए बहुत ही ज़्यादा टफ होने वाला है। तो उसको देखते हुए कहीं ना कहीं अब ये समझा जा सकता है कि arvind kejriwal और मनीष सिसोदिया की अगर रिहाई नहीं होती है तो विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाली है और मुकाबला जो है वो बेहद दिलचस्प होगा और ऐसे में परिणाम जो होंगे वो वाकई चौंकाने वाले होंगे। और इसमें
बात करें तो हर बार तारीख पे तारीख मिलती जा रही है, उनके बीमार होने की खबरें लगातार सामने आती हैं, वजन घटने की लगातार खबरें सामने आती हैं। तो कई चीज़ें हैं जहां पर ये बात पूछना लाजमी सी बात हो जाती है कि आखिर अगर सबूत हैं तो वो सबूत क्या इतने मजबूत ताकतवर हैं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री को बहुत समय तक सलाखों के पीछे रख सकते हैं। और अगर वाकई
नमस्कार, मैं शालिनी, स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा में। बीते जुलाई को यहाँ पर CM केजरीवाल को ईडी केस में बड़ी राहत मिली। जी हां, आपको बता दें कि 12 जुलाई को ईडी केस में सुनवाई हुई supremecourt में, जिसके बाद CM केजरीवाल को राहत मिल चुकी है। ऐसे में आपको बता दें कि आज CM केजरीवाल की जमानत याचिका पर CBI केस में सुनवाई होनी है। क्या ऐसे में CM केजरीवाल को बड़ी राहत मिल पाएगी और क्या CM केजरीवाल जेल से बाहर आते दिखाई देंगे, या फिर जिस प्रकार से मनीष सिसोदिया की हालत है, जिस तरीके से उन्हें लगातार एक के बाद एक नई तारीख मिल रही है, क्या CM केजरीवाल को भी अब CBI केस में नई तारीख मिलेगी या फिर कोई राहत भरा फैसला मिलेगा? आज इस पूरे मुद्दे पर चर्चा करेंगे। न्यूज रूम में मौजूद हैं हमारे वरिष्ठ सहयोगी अमन सर, हमारे साथ मौजूद हैं। अमन सर, अ, क्या लगता है कि जिस प्रकार से 12 जुलाई को ईडी केस में arvind kejriwal को बड़ी राहत मिल चुकी है, क्या ऐसे में अब CBI को लेकर, CBI का जो केस है शराब घोटाले मामले का, ऐसे में अब केजरीवाल को आज राहत मिलेगी या फिर कोई नई तारीख मिलेगी?
देखिए, बिल्कुल जिस तरह से लगातार arvind kejriwal और मनीष सिसोदिया के ऊपर जिस तरह से सलाखों के पीछे हैं और लगातार तारीख पे तारीख मिल रही है, वो ये बताता है कि क्या वाकई में कोई बड़े सबूत ईडी या CBI के पास हैं या सिर्फ ये जो प्रोसेस चल रहा है यूं ही चलता रहेगा। क्योंकि आप देखिए कि मनीष सिसोदिया लगभग डेढ़ साल से जेल के अंदर बंद है। वहीं arvind kejriwal की बात करें तो हर बार तारीख पर तारीख मिलती जा रही है, उनके बीमार होने की खबरें लगातार सामने आती हैं, वजन घटने की लगातार खबरें सामने आती हैं। तो कई चीज़ें हैं जहाँ पर ये बात पूछना लाजमी सी बात हो जाती है कि आखिर अगर सबूत हैं तो वो सबूत क्या इतने मजबूत ताकतवर हैं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री को बहुत समय तक सलाखों के पीछे रख सकते हैं। और अगर वाकई में वो सबूत इतने ताकतवर नहीं हैं तो जाहिर बात है कि आज नहीं तो कल केजरीवाल को सलाखों के बाहर आना, जो उनका जो पार्टी पूरा वेट कर रही है वो सलाखों के बाहर आएंगे। लेकिन देखिए, महत्वपूर्ण बात इसमें कई तरह से और भी है कि बीजेपी लगातार ये बात कहती रही है कि भाई कई घोटाले जो आम आदमी पार्टी कर रही है, अपने आप को बहुत ईमानदार पार्टी बनाती है, बताती है, लेकिन जिस तरह से उनके ऊपर कई घोटालों के मामले सामने आए हैं, देखिए अभी तक अगर इन घोटालों की ही बात करें तो ये सिर्फ आरोप के ऊपर ही लगता है कि वो जो तथ्य हैं वो नज़र नहीं आते, आरोप ही लगाकर रह जाते हैं। तो ये तमाम ऐसी चीज़ें जो बीजेपी के जो लोग हैं वो इस तरह के आरोप लगाते तो सही हैं, लेकिन जब सबूतों की बारी आती है तो अभी तक ऐसे कोई पुख्ता सबूत नहीं है जिनकी बिना पर arvind kejriwal को या मनीष सिसोदिया को पूरी तरह से ये कहा जाए कि उनके रहते इस तरह की जो गड़बड़ घोटाला हुआ है वो उस समय अंजाम दिया गया। तो
अमन सर, लेकिन जिस प्रकार से आम आदमी पार्टी के नेता या संजय सिंह बड़ा बयान देते हैं कि तिहाड़ जेल में जाने के बाद arvind kejriwal की जो कह सकते हैं जो तबीयत है उस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा, उनका वजन जो है वो घटकर साढ़े आठ किलो वजन जो है वो घट चुका है।
जी। जी।
लेकिन कहीं ना कहीं जब ये देखा गया कि तिहाड़ के जो अधिकारी हैं उनसे पूछा गया कि इस तरीके का मामला है और यहाँ पर उनके वजन को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं, तो वहाँ वो क्लियर कर देते हैं कि साढ़े आठ नहीं, लेकिन हाँ ये कह सकते हैं कि कुछ प्रतिशत जो वजन है वो उनका घटा हुआ दिखाई दिया है।
हम्म। जी। बिल्कुल, देखिए राजनीति उस पर लगातार हो रही है, चाहे आम आदमी पार्टी की बात करें, बीजेपी की बात करें, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अगर arvind kejriwal के खिलाफ सबूत हैं, पूरे मामले के खिलाफ अगर सबूत हैं तो उनको सामने रखा जाना चाहिए। और लगातार जिस तरह तारीख पर तारीख मिल रही है, जाहिर बात है कि दिल्ली की जनता कहना कि त्रस्त है कि उनके चुने हुए मुख्यमंत्री अगर जेल के अंदर बंद होंगे तो तमाम सारी जो योजनाएं हैं, तमाम सारे जो काम हैं वो कहीं ना कहीं सुस्त पड़ जाएंगे। और यही वजह है कि आप देख रहे हैं दिल्ली में जिस तरह से बरसातों में देखा गया कि लगातार पानी भरा, वहीं जल संकट को लेकर बातें हुई, तो ऐसे तमाम सारे मुद्दे जिसको लेकर बीजेपी यही बात कह रही है कि भाई अगर जेल से सरकार चलती है तो इस तरह की चीज़ें होंगी। अब ऐसे में arvind kejriwal जो लगातार ये हट करके बैठे हैं कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि मैंने कुछ भी गलत नहीं किया, तो ऐसे में इस मुद्दे पर राजनीति हो रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात कि क्या ईडी और CBI के पास ऐसे पुख्ता सबूत हैं जिनके बिना पर या जिनकी वजह से उनको लंबे समय तक जेल के अंदर रखा जा सके, लंबा लंबे समय तक ट्रायल चल सके, और क्या उन सबूतों में इतनी ताकत है? क्योंकि देखिए जो कानून के जानकार हैं वो भी यही बात कहते हुए नजर आते हैं कि आखिर क्या ये पॉलिटिकल मंशा के तहत सब कुछ किया जा रहा है। तो ऐसे कई बातें हैं जो लगातार उभर कर सामने आ रही हैं, क्योंकि आम आदमी पार्टी भी ये बात कहती रही है कि भाई ईडी और CBI का इस्तेमाल जो है वो आम आदमी पार्टी को कमज़ोर करने के लिए किया जा रहा है।
बिल्कुल, ईडी और CBI का इस्तेमाल कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी गलत तरीके से करती दिखाई दे रही है। इस तरीके का बयान जो कह सकते हैं वो आम आदमी पार्टी के नेताओं द्वारा दिया जा रहा है। ऐसे में अगर केजरीवाल को कोर्ट से राहत नहीं मिलती है तो क्या CM केजरीवाल अपने सीएम पद से इस्तीफा देते हुए भी दिखाई देंगे? अगर इस्तीफा दे देते हैं तो आखिरकार उस गद्दी को, सीएम की गद्दी को कौन संभालता दिखाई देगा? राहुल सर से जानने की कोशिश करेंगे। राहुल सर, क्या लगता है कि जिस प्रकार से arvind kejriwal को अगर आज राहत नहीं मिलती है तो क्या ऐसे में CM केजरीवाल अपने पद को इस्तीफा, अपने जो सीएम की गद्दी है उससे इस्तीफा देते हुए दिखाई दे सकते हैं? और अगर इस्तीफा देते हैं तो इस पद को कौन संभालेगा?
अ, देखिए, सबसे बड़ी बात है कि इस्तीफा उस वक्त भी सोचा जा रहा था जब दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जेल चले गए थे और ये कयास लगाए जा रहे थे कि वो जेल से बाहर नहीं आएंगे। देखिए, arvind kejriwal इस बात को भली भांति समझते हैं कि बीजेपी यही चाहती है कि वो इस्तीफा दे दें ताकि बीजेपी जो है अपना चेहरा वहां पर खड़ा कर दे। और सबसे बड़ी बात है, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कुछ वक्त पहले गवर्नर के हाथ में, जो राज्यपाल है उनके हाथ में सारी चीज़ें देने की कोशिश की गई थी, अचानक से आप अध्यादेश लेकर चले आते हैं, उसके बाद हम देखते हैं कि अध्यादेश का जो मामला था फिर कहीं ना कहीं उसको बैकफुट पर लेकर जाना पड़ता है। देखिए, सबसे बड़ी बात है कि बीजेपी जोड़ तोड़ की राजनीति करती है और ये हर कोई जानता है। आपने जोड़ तोड़ करने की जो कोशिश है वो महाराष्ट्र में की है, आपने उद्धव ठाकरे के साथ धोखा किया, जो तमाम विधायक थे उनको शिंदे के साथ मिला के वहां पे मुख्यमंत्री बना दिया। और इसके अलावा अगर हम बात कर लेते हैं बिहार में, तो हमने सभी देखा है कि नीतीश कुमार ने भी जिस तरीके से पलटू चाचा उन्हें कहा जाता है, कभी आरजेडी कभी जेडीयू कभी जेडीयू कभी आरजेडी, और फिलहाल वो बीजेपी के सपोर्ट में। देखिए, दिल्ली का जिस तरीके से हम जिक्र कर रहे हैं, राजधानी दिल्ली है और दिल्ली की जो राजनीति है वो बहुत मायने रखती है। उत्तर प्रदेश से होके ही दिल्ली का रास्ता भी निकलता है और दिल्ली में देखिए लगातार बैठकों का दौर जारी भी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के जो हालात हैं कहीं ना कहीं देखिए दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal इतनी आसानी से हार नहीं मानने वाले। मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद वो अभी गद्दी नहीं छोड़ेंगे और जो बीजेपी सोच रही है नया सीएम बनाने का, वो कहीं ना कहीं सपना अधूरा रह जाएगा।
बिल्कुल, बीजेपी का जो सपना है नया सीएम बनाने का वो कहीं ना कहीं अधूरा होता दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पर arvind kejriwal जो हैं वो हार मानने को तैयार नहीं है। ऐसे में आने वाले विधानसभा चुनावों में अगर CM केजरीवाल तब तक रिहा नहीं होते, मनीष सिसोदिया रिहा नहीं होते हैं, तो पार्टी को कौन संभालेगा? क्योंकि पार्टी में अभी जो कमान संभाल रहे हैं वो है संजय सिंह, आतिशी मरलेना और सुनीता केजरीवाल। ऐसे में अब पार्टी क्या कुछ करती दिखाई देगी आने वाले विधानसभा चुनावों को लेकर, क्या रणनीतियां बनाएगी और किस तरीके से पार्टी को मजबूत करने की कोशिश करेंगे, मनीष से जानेंगे। मनीष, क्या लगता है कि जिस प्रकार से आम आदमी पार्टी के जो मुखिया हैं arvind kejriwal वो जेल में हैं, मनीष सिसोदिया जेल में हैं, अगर उन्हें राहत नहीं मिलती है तो क्या अब आम आदमी पार्टी जो है आने वाले विधानसभा चुनाव में अपनी मुश्किलों को कम करने के लिए क्या कुछ निर्णय लेगी और इस पार्टी को आखिरकार कौन संभालता हुआ दिखाई देगा?
देखिए, जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में शालिनी हमने देखा कि पार्टी की कमान संजय सिंह और सुनीता केजरीवाल ने बखूबी यहाँ पर संभाली है और ऐसे में अब देखा गया है कि आतिशी मरलेना भी उस दौरान वहाँ पर साथ में थी और ऐसे में देखा जा रहा है कि ये तीन ही पार्टी के मुख्य चेहरे हैं जो कहीं ना कहीं पार्टी को संभालते हुए नजर आए हैं जब से arvind kejriwal जेल की सलाखों के पीछे पहुंचे हैं। और ऐसे में देखा जा रहा है कि अब विधानसभा चुनाव है जो भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से ऐलान करती हुई नजर आ रही है और तमाम पार्टियां यहाँ पर सियासी मैदान में कूदती हुई नजर आ रही हैं, चाहे चंद्रशेखर आज़ाद की आज़ाद समाज पार्टी हो, मायावती की बसपा हो और तमाम यहाँ पर राजनीतिक पार्टियां अब सियासी मैदान में कूदती हुई नजर आ रही हैं। तो उसको देखकर यही कहा जा सकता है कि आने वाला विधानसभा चुनाव है जो है वो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के लिए बहुत ही ज़्यादा टफ होने वाला है। तो उसको देखते हुए कहीं ना कहीं अब ये समझा जा सकता है कि arvind kejriwal और मनीष सिसोदिया की अगर रिहाई नहीं होती है तो विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाली है और मुकाबला जो है वो बेहद दिलचस्प होगा और ऐसे में परिणाम जो होंगे वो वाकई चौंकाने वाले होंगे। और इसमें यह भी संशय हो जाएगा कि आने वाले समय में क्या दोबारा आम आदमी पार्टी वापसी करती हुई नजर आएगी, क्योंकि जिस तरीके से आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं पर यहाँ पर शिकंजा कसा जा रहा है ईडी CBI के द्वारा, तो उसको देख के यही कहा जा सकता है कि आने वाले समय में अब आम आदमी पार्टी के जितने भी लीडर अब सियासी मैदान में मजबूती के साथ खड़े हुए हैं, चाहे सुनीता केजरीवाल हो या आतिशी मरलेना हो, संजय सिंह हो, तमाम यहाँ पर और भी जो लीडर हैं, सौरभ भारद्वाज, ये सभी को यहाँ पर कहीं ना कहीं अब सियासी मैदान में कड़ी मेहनत करनी होगी और आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर कठोर निर्णय यहाँ पर लेने होंगे और तमाम युवा रणनीतियाँ ऐसी बनानी होंगी जिसको लेकर कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के फेवर में चुनाव का परिणाम जाता हुआ दिखे। और अगर ऐसा नहीं होता है तो वाकई यहाँ पर आम आदमी पार्टी के लिए बेहद मुश्किल होने वाली है।
आम आदमी पार्टी आखिरकार क्या कुछ करेगी, ये भी एक बड़ा सवाल बन जाता है। ऐसे में जिस प्रकार से बीते लोकसभा चुनावों में नतीजा ये रहा कि भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की और सातों की सातों जो सीटें हैं वो आम आदमी पार्टी के हाथों से निकल गई। क्या आने वाले विधानसभा चुनावों में नतीजे बदलेंगे? क्या आम आदमी पार्टी एक बार फिर से विधानसभा चुनावों में सत्ता पर काबिज होती दिखाई देगी या फिर नहीं, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। इसी प्रकार की देश दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।